दोस्तो ये कहानी बड़ी अजीब है इसमें जो मर्जी जिस मर्जी को पेल देता है कोई किसी के भाई से पलंग तोड़ रही है कोई किसी की बंदी को पेल लाए कोई किसी की लुगाई से भटाबट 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 कर रहा है तो कोई किसी की नौकरानी से चरम सुकु तो चलिए थोड़ा मज़ा हम भी ले लेते हैं कहानी की सुरुवात में हम एक मिनिबस को देखते हैं उसी बस में हम एक जोवन नाम के नैवी को देखते हैं तब ही जोवन तीसमार खान बनके उसकी मदद करने आता है लेकिन जब तक उस लोंडिया ने उन गुंडों को धूल चटा दी थी और कहती है भो सुडी के लोंडिया ठोक दूंगी तुमारी ये देखकर जोवन कहता है वा मेरी जान वा तुने तो हैंड पम नचा दिये इनके इस लोंडिया का नम सैंटी होता है और जोवन को देखकर उसके आनलों की घंटिया बच जाती है ओह यार ये क्या बोल दिया सोरी सोरी दिल की घंटिया बच जाती है ये देखकर जोवन भी सोचता है यार क्या किसमत है मेरी अभी बस में गुफाओं के बार में ही सोच रहा यह सुनकर नंको गुस सुन कर जोन का खिएँ कर लुटा दिया इतनी मारी मुठ की टोपा सुजा दिया हमें कमझोर होता देख जब मुशकराई वोскटन कि भूल कर एक बार फ़र से इञए गुतेटिनृठी थे यह बोलकर सेंटी वहां से भाग जाती है दोनों भागते भागते एक जोपड़ी के पास पहुंचते हैं जहां जोवन सेंटी से भटाबट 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 करता है और काम खतम करने के बाद वहां से जाने लगता है तो सेंटी कहती है मैं भी चलूंगी तेरे साथ तो जोव अब हम मैरी नाम की एक नौकरानी को देखते हैं जो कि जोवन की बहन होती है और ये किस एंगल से बिमार आ ये तो पता नहीं ये तो धार उड़ाते उड़ाते अपने मालिक से घंटी बजवाना चाहती है और उसे हमेशा ऐसे धार उड़ाते वो ताड़ती रहती थी दियर बाद जोवन अपनी बहन से मिलने आता है वहीं मैरी गिलीगिली करके उसके पास आती है और कहती है कि हाले लउंडे ठेक है तू ये जोवन इसे इग्मॉर करता है और जाते जाते उसे कुछ पैसे देता है और वहाँ से जाने लगता है अब क्योंकि जोवन पूरे त बटाबट करने के लिए पागल हो जाता है मैरी कहती है ऐसा कुछ नहीं होगा लेकिन जोवन हार कहां मानने वाला था पहले तो मैरी उसे मना करती है लेकिन बाद में भटाबट भटाबट करते करते सुवे से साम हो जाती है और चोटी-चोटी मोसम्मियां आम बन जाती है ये दिन हम मेरी के मालिक डेविट को देखते हैं जो कि एक लोंडिया पटोली का हर जगा पीछा कर रहा था यानि कि ये इसे बजाना चाहता है और इसका मुरब्ब चाटना चाहता है लाल वाला नहीं सफेद वाला वो हर जगा उसका पीछा कर रहा था चर्च मार्केट कॉफी हर जगा उसे देखकर सोचता है दिल तो दिया है तुझे मगर एक सर्थ लगाई है लेनी है वो चीज़ जो तुन्हें टांगों के बीच में चुपाई है एसान किसी का क्या लेना हम तो मुट पे गुजारा करते हैं जब भी तेरी याद आती है उट उटकर दुबारा करते हैं ये बोलकर विचारा था खार कर अपने घर पर आता है वहीं घर की सफाई करते वक्त मेरी को डैविट के साथ एक लड़की की फोटो मिलती है तो वो चल्दी से अपनी जेब में डाल लेती है वहीं नहाने के बाद हमेशा डैविट को दूद चाहिए होता है लेकिन आज उसे पूरे घर में कहीं भी मेरी नहीं दिखाई देती तो वो खुदी कीचन में दूद लेने चला जाता है जहां वो देखता है कि उसकी दादी दोपहल में होने वाली पार्टी की तैयारी में लगी होती है और आज की पार्टी में पटोली भी अपने पती जोसप के साथ आई थी वहीं डैविड अपने फॉन से पटोली की फोटो खिचने में लगा होता है यह देखकर जोसब को बड़ा जीब लगता है वो पटोली से कहता है यह भूसडी का क्या कर रहा है अरे जानू यह फोटो किलिक कर रहा है कोई बात नहीं एक दिन मेरी डैविड के रूम तो मेरी कहती है नहीं सर ऐसे कोई बात नहीं है तो फिर डैविड कहता है अच्छा रुख जा आज मैं तुझे हैंड पंप दिखाता हूँ यह देखकर तो मेरी की दोनों आखे लपक के भार आ जाती है और फिर वही होता है पलंग तोड़ भटा भट भटा भट भटा भट था उस टाइम पटोली अपने घर की तरफ जा रही थी और उसे पता चल जाता है कि डैविड उसका पीछा कर रहा है और वो नहीं चाहती थी कि कोई डैविड को उसका पीछा करते हूँ देखे इसलिए वो ना चाहते हूँ भी डैविड की काल में बैड जाती है और डैवि भटाबट करना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी फैंटेसी है ये सुनकर पटोली का हाल हस हस के बेहाल हो जाता है तब ही पटोली की घंटी बसती है फोन की और उसे एक नए नमबर से कॉल आया था ये देखकर डैविड तुरंत इसके फोन का जीपेस बंद कर देता है और पटोली से कहता है कि इसे ओफ करके ही रखना वरना तुम्हारा पती यहां पर भी दू मिला के आ जाएगा तो फिर पटोली कहती है तुरोज मेरे नाम की मुठ्ध मारता है न तो डैविड कहता हाँ वो भी 9 साल से और मुझे यकीन नहीं हो रहा तुम मेरे सामने लेटी हो तो इस पर पटोली कहती है यकीन तो मुझे भी नहीं हो रहा कि मैं तुमसे बाते कर रही हूं उसे देखकर डैविड बोलता है आज ये तिरह दिल फीड से दुखा दूँगा अपने प्यार के करजे चुका दूँगा देकर लालच कुलफी का अंधेरे में अपना अस्ताज चटा दूँगा ये सुनकर पटोली के मूँ से दारू निकल जाती है अच्छा बच्चू पंगे लेगा और फिर ये दोनों भटाबट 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 करने लगते हैं और करते करते इन दोनों को टाइम का पता नहीं चलता और अब रात हो जाती है और वो जल्दी से अपनी पेंटी डूणने लगती है लेकिन वो उसे नहीं मिलती इसलिए वो ऐसे ही चली जाती है तब ही डैविड पटोली से कहता है तू टैंसन मत ले यहीं कहीं पड़ी उधर पटोली जब गर पर होती है तो इसका पती उससे पुछता है हैरी पटोली कहां पर देती पिर ली थी और तुने अपने फोन के GPS OFF क्यों कर दिया था पटोली उसे जूठँ बोलती है क्यों इसके फोन की बैटरी OFF हो गई थी जोसफ को पटोली पर सक तो हो गया था पर वो इस बात पज़ाता ध्यान ना देते हुए पटोली से चरम सक भटाबट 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 करने लगता है अगले दिन जोसफ एक यूनिवर्सिटी से एक लॉंडिया पोली को लेने जाता है जो की लोली पर चूस रही होती है दरसल पोली पहले जोसफ के लिए काम करती थी और उस टाइमिन दोनों ने पलंग तोड़ भटाबट भटाबट किया था पोली जोसफ की गाड़ी में जाकर बैट जाती है इसके बाद जोसफ उसे सेवन स्टार ओयों में लेके जाता है जहां वो पोली को ले जाकर उसके साथ भटाबट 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 करना सुरू कर देता है और कहता है मेरे अंदर छपन घोड़ों का जोस तु कहा तरी मम्मी के भी खो दूँगा होस क्योंकि मैं हूँ जोसफ जोस इसके बाद जोसफ पोली को धेड़ सारे पैसे देते हुए कहता है ये ले घर जाने के पैसे यूपर बुला लियो ये देखकर वो चिड़ जाती है और अपने मन में सोचती है I am a bitch and you are my dog I am a bitch and you are my dog so let me lift my leg and you are a sovereign इसके बाद जोसफ पोली की मुलाकात एक बहुत बड़ी एक्टर जोसी से करवा देता है जिसे अपने लिए एक लड़की के जरुएत थी जो हर वक्त उसके साथ रहे बटाबट बटाबट कर रही थी वहाँ पर पॉली कुछ ज़्यादा ही दारू पी लेती है जिसके बाद वो उल्टी करने लगती है ये देखकर जोसी उसे घर पर ले आती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि जोसी एक मिठ्थी है यानि कि लेजबियन है और उसी के कहने पर जोसी ने उसके लिए पॉली का इंतजाम किया था और वो उससे रोज भटाबट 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 करती थी जिससे पॉली को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता था हलाकि उसे जोसी के साथ मजा तो बहुत आया था लेकिन वो ये सब नहीं करना चाहती थी इसलिए जोसी पॉली को इसके घर पर छोड़ देती है जहाँ पर हम सैंटी को देखते हैं ये वही है मुवी की स्टार्टिंग वाली और आज भी कुछ लोंडे इसकी तितली लेने के लिए पीछे पड़े थे इसकी तितली कुछ ज़्यादा मस्त है क्या जहां पर सैंटी अपनी तितली को बचा के भाग रही होती है क्योंकि ये बस उस नवी के नाम थी तब ही उसे जोसी की कार दिखाई देती है और वो उसमें जाकर बैट जाती है और जोसी दराटे कार तो कार बगा लेती है और पूरी रात वो सैंटी के साथ लेस्बिन वाली ठुकाई करती है और सुबह होते ही जोसी उसके पास कुछ पैसे रखकर चली जाती है लेकिन तब ही सेन्टी वहाँ पर आ जाती है और जोसी को उसके पैसे लुटा कर बोलती है कल रात को मुझे तुमार साथ बहुत मजा आया और उस हिसाब से मुझे तुम्हें पैसे देने चाहिए लेकिन अफसोस मेरे पास तुम्हें देने के लिए पैसे नहीं है ये सुनकर जोसी उसे अपने साथ चलने को कहती है लेकिन सेंटी उसे उसके साथ जाने से मना कर देती है क्योंकि वो अभी भी जोवन के वापिस आने का वेट कर रही थी जोवन भई है जो में फिल्म के स्टार्टिंग में दिखा था थोड़ी दिर बात जोवन भी फूलों का गुलदस्ता लेकर सेंटी के पास आता है और वो सेंटी को प्रपोस करता है जिसे देखकर वो बहुत खुस होती है और वो दोनों भटाबट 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 करने चले जाते हैं और यहीं पर इस मूवी का एंड हो जाता है तो कैसी लगी आपको यह मूवी कमेंट करके जरूर बताना और अगर यह मूवी देखनी है तो टेलिग्राम के चैनल पर जोइन हो जाना लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है अगर मुझसे बात करनी है तो मुझे इंस्टा पर फॉलो कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना तो मिलते हैं ऐसी नेट वीडियो में